तो ये बेरा के बड़े खबर आप मन ला बताथन कि मरवाही उपचुनाव में जोगी परिवार के आखिरी उम्मीद घलो अब टूट गए है। अमित जोगी के बाद अब ऋचा जोगी के भी नामांकन निरस्त हो गए हैं। तो करीब दो घंटा चले दावा आपत्ति में सुनवाई के बाद रिटर्निंग ऑफिसर डोमन सिंह ऋचा जोगी के पर्चा रद्द करे के फैसला सुना है। अपन फैसला में निर्वाचन पदाधिकारी डोमन सिंह कहिस कि पर्चा विधि मान्य नहीं है, लिहाजा नामांकन ला रद्द करे जाते। तो बड़े खबर आप मन ला बताथन, मरवाही उपचुनाव में जोगी परिवार के आखिरी उम्मीद घलो टूट गए है। अमित जोगी के बाद अब ऋचा जोगी के भी नामांकन ला निरस्त कर दिए गए हैं। करीब दो घंटा चले दावा पत्ती में सुनवाई के बाद रिटर्निंग ऑफिसर हा ऋचा जोगी के पर्चा ला रद्द करे है और ये फैसला सुना है। अपन फैसला में निर्वाचन पदाधिकारी डोमन सिंह कहिस कि पर्चा विधि मान्य नहीं है, लिहाजा नामांकन ला रद्द करे जाते। तो कुछ समय पहले अमित जोगी के नामांकन रद्द होई से और एकर बाद ऋचा जोगी के नामांकन घलो रद्द करे गए हैं। तो मरवाही उपचुनाव में अमित जोगी के बाद उखर पत्नी ऋचा जोगी के भी नामांकन जिला निर्वाचन अधिकारी हा स्क्रूटनी के बाद खारिज कर दिए हैं। एकर साथ ही मरवाही विधानसभा चुनाव ले छत्तीसगढ़ गठन के बाद पहली बार पूरा जोगी परिवार हो गए हैं। तो अमित जोगी के नामांकन ला खारिज करे के बाद जिला निर्वाचन अधिकारी हा ऋचा जोगी के नामांकन ला जांच करी से उखर जाति प्रमाण पत्र ला मुंगेली जिला छानबीन समिति द्वारा निलंबित कर राज्य समिति के आगू में जांच बर भेजे जाए की स्थिति ला देखत हुए उखर प्रमाण पत्र के अप्रभावी ओला माने गई से, जेकर आधार में मरवाही विधानसभा चुनाव के उम्मीदवारी ले ऋचा जोगी के नामांकन पत्र ला निरस्त करे गए हैं। तो ये संबंध में जिला निर्वाचन अधिकारी के समक्ष हुए बहस में कांग्रेस प्रत्याशी डॉक्टर के के ध्रुव के तरफ ले अधिवक्ता संदीप दुबे और राष्ट्रीय गोंडवाना पार्टी के उर्मिला मार्को प्रत्याशी के तरफ ले सुदीप श्रीवास्तव हा बहस करे हैं। तो ये के सबले बड़े खबर आप मन ला बताए हैं, जी हां, अमित जोगी के बाद अब ऋचा जोगी घलो मरवाही उपचुनाव ले बाहिर हो गई है। ए तरह ले ये पहली मौका होही जब पूरा के पूरा जोगी परिवार ये चुनाव ले बाहिर हो गए हैं।